जेकेएफएफसी के निकाले हुए ऑर्डर हैं, उसके ऊपर सीधे एक ऑर्डर निकालिए कि जिसने भी एक्स्ट्रा फीस हमारे ऑर्डर के ऊपर ली है, उसको फीस को वापस रिफंड किया जाए। और मैं ट्रांसपोर्ट कमिश्नर साहब को कहना चाहता हूं कि ट्रांसपोर्ट कमिश्नर साहब जितने भी आए हैं या जो प्रेजेंट चेयर पे बैठे हुए हैं, आप लोग दस रुपये किराया मेटाडोर का सेट कर सकते हो, लिस्ट बना सकते हो, लेकिन प्राइवेट स्कूल माफिया पचास पचास बसें चला रहा है, उसका आपने किलोमीटर के हिसाब से, पर किलोमीटर के हिसाब से अभी तक फेयर जो है वो सेट क्यों नहीं किया? जो सही मायने में एजुकेशनिस्ट हैं उनके स्कूल बंद होने पे आ रहे हैं, और जो प्राइवेट स्कूल माफिया, जो बिजनेसमैन, लिकर माफिया, माइनिंग माफिया को आपने लाइसेंस दिए हैं, वो आए दिन पेरेंट्स को लूटते जा रहे हैं। एजुकेशन डिपार्टमेंट की बात करूं तो बुक्स का नेक्सस हर एक स्कूल ने चला लिया। स्कूलों में जाकर अगर आप बैग चेक करेंगे, बुक्स चेक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि लास्ट ईयर सिक्स की बुक्स कब कौन सी थी और इससे इस साल सिक्स की बुक जो है वो लेसन को आगे पीछे करके, फोटो को आगे पीछे करके, चेंज करके बुक्स का नेक्सस चलाया जाता है। और देखिए, जैसा कि आप सब जानते हैं कि कल भी हम श्री राम यूनिवर्सल स्कूल में गए हुए थे, लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि पेरेंट्स को मिसगाइड किया जा रहा था। जब वो अकेले अकेले गए थे, जब पेरेंट्स सभी यूनाइट होकर मेरे साथ गए तो वहाँ पे उन्होंने स्कूल का गेट ही नहीं खोला। उनको पेरेंट्स को पेरेंट्स को ये पता चल गया कि कहीं ना कहीं स्कूल झूठ बोल रहा है, इसलिए अमित कपूर जब साथ आया विद डॉक्यूमेंट्स के साथ, विद प्रूफ के साथ, तो स्कूल ने गेट नहीं खोला। और वो स्कूल जो है डबल एनुअल चार्जेस और डबल जो फीसेज हैं, मंथली फीसेज, वो भी डबल ले रहा है। और तो और दो हज़ार रुपये का स्टेशनरी सबको स्पेशल बोला जा रहा है, दो हज़ार रुपये का स्टेशनरी की लिस्ट दी जा रही है और पाँच हज़ार रुपये का कुछ और खर्चा डाला जा रहा है, यानी कि बुक्स भी जो है वो अपनी मनमर्जी की लगाई गई है और स्कूल में ही सेल करके। और सबसे बड़ी बात कि स्कूल में बुक सेल तो की की एमआरपी के ऊपर स्टिकर, गन स्टिकर जो होता है, गन स्टिकर से स्लिप लगाकर वो सेल की। कहाँ है लीगल मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट? और कहीं सिर्फ यही स्कूल नहीं, अगर मैं आज के स्कूलों की बात करूं, आज के प्राइवेट स्कूलों की बात करूं, तो कुछ स्कूल ऐसे हैं जैसे माउंट लिटेरा जी स्कूल तालाब तिल्लो बोड़ी में, उसका अभी तक नाइन्थ टेंथ जो है वो रजिस्ट्रेशन हुई ही नहीं है, और वो नाइन्थ टेंथ क्लासेस जो है वो लास्ट ईयर से लगा रहा है, और लास्ट ईयर भी उसने टेंथ क्लास के बच्चों को खज्जल किया और कठुआ से पेपर दिलाए, और पेरेंट्स बेचारा त्राहिमाम त्राहिमाम मचा हुआ है, लेकिन अभी तक सिस्टम ने कुछ भी इसके ऊपर कितनी कंप्लेनें गई हैं, कोई एक्शन नहीं लिया। अभी भी वो नाइन टेंथ की एडमिशन लेके बैठा हुआ है और नाइन टेंथ की अभी भी रजिस्ट्रेशन उसकी पास नहीं हुई है। तो ये कौन देखेगा? आप बच्चों के फ्यूचर के साथ क्यों खेल रहे हो? एजुकेशन माफिया को ख़त्म करने के पीछे कोई कोई लीडर, कोई सोशल एक्टिविस्ट, कोई एनजीओ, कोई हमारे समाज कार्यकर्ता क्यों आगे नहीं आ रहे? क्यों पॉलिटिशियन आगे नहीं आ रहे? क्यों पॉलिटिकल पार्टी आगे नहीं आ रही? क्या एक अमित कपूर ही है जो एक एजुकेशन माफिया के पीछे लगेगा? मैं चाहता हूं जितने भी हमारे लीडर्स हैं, जितने भी पॉलिटिकल पार्टी हैं, जितने भी जम्मू के ठेकेदार हैं हमारे, जम्मू के समाज सेवक हैं, वो सब यूनाइट होकर, जम्मू कश्मीर के समाज सेवक सब एक यूनाइट होकर ये फाइट करें ताकि जम्मू कश्मीर के पेरेंट्स को राहत मिल सके। आप
स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की जानिब से बार बार आर्डर्स निकाले जाते हैं, तो वो आर्डर्स ये प्राइवेट स्कूल फॉलो क्यों नहीं कर रहे, इम्प्लीमेंट क्यों नहीं कर रहे?
देखिए, मैं आपको बता दूं कि नीचे से लेकर ऊपर तक एजुकेशन डिपार्टमेंट का एक एक इंसान, एक एक शख्स अटैचियों के रिश्ते हैं, एक एक शख्स इनसे मिला हुआ है। अगर ये नहीं मिले होते तो आप ही बता दीजिए, ऑर्डर निकालने के बाद भी आज तक ऑर्डर इंप्लीमेंट क्यों नहीं हुए? क्यों अभी तक ऑर्डर नहीं निकला कि जिसने जेकेएफएफसी के अप्रूवल के बाहर जाकर एक्स्ट्रा फीसें ली है वो अभी तक वापस होने चाहिए? क्यों ऑर्डर नहीं निकला? चेयरमैन एफएफसी ने तो आ गए सुनील हाले साहब। मैं सुनील हाले जी को भी कहना चाहता हूं कि सुनील हाले साहब, अगर आप ईमानदारी से अगर आप ईमानदारी से एजुकेशन माफिया के खिलाफ करप्शन खत्म करने आए हैं तो सबसे पहले जो आपके निकाले हुए ऑर्डर हैं, जो आपकी जेकेएफएफसी के निकाले हुए ऑर्डर हैं, उसके ऊपर सीधे एक ऑर्डर निकालिए कि जिसने भी एक्स्ट्रा फीस हमारे ऑर्डर के ऊपर ली है उसको फीस को वापस रिफंड किया जाए। और मैं ट्रांसपोर्ट कमिश्नर साहब को कहना चाहता हूं कि ट्रांसपोर्ट कमिश्नर साहब जितने भी आए हैं या जो प्रेजेंट चेयर पे बैठे हुए हैं, आप लोग दस रुपये किराया मेटाडोर का सेट कर सकते हो, लिस्ट बना सकते हो, लेकिन प्राइवेट स्कूल माफिया पचास पचास बसें चला रहा है, उसका आपने किलोमीटर के हिसाब से, पर किलोमीटर के हिसाब से अभी तक फेयर जो है वो सेट क्यों नहीं किया? अपनी आय मर्जी से, मन मर्जी से दो किलोमीटर, तीन किलोमीटर का पंद्रह सौ रुपये से लेकर पाँच पाँच हज़ार रुपया लिया जा रहा है और कोई पूछने वाला नहीं। एजुकेशन डिपार्टमेंट की बात करूं तो बुक्स का नेक्सस हर एक स्कूल ने चला लिया। स्कूलों में जाकर अगर आप बैग चेक करेंगे, बुक्स चेक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि लास्ट ईयर सिक्स की बुक्स कब कौन सी थी और इससे इस साल सिक्स की बुक जो है वो लेसन को आगे पीछे करके, फोटो को आगे पीछे करके, चेंज करके बुक्स का नेक्सस चलाया जाता है और प्रशासन जो है वो तमाशबीन बना हुआ है। मैं एलजी साहब, एजुकेशन माफिया को ख़त्म कीजिए। एजुकेशन माफिया और लिकर माफिया का कहीं ना कहीं आपस में रिश्ता है। चंद लोग समाज को खराब कर रहे हैं, जो सही मायने में एजुकेशनिस्ट हैं उनके स्कूल बंद होने पे आ रहे हैं और जो प्राइवेट स्कूल माफिया, जो businessman, liquor mafia, mining mafia को आपने लाइसेंस दिए हैं, वो आए दिन पेरेंट्स को लूटते जा रहे हैं, लूटते जा रहे हैं, लूटते जा रहे हैं।